ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि वन्य जीव सुरक्षा के लिए, वन्य जीव सुरक्षा के लिए आईटी आधारित सिक्योरिटी सिस्टम, सिक्योरिटी सिस्टम सबसे पहले लागू कहां पर किया गया है? अब ध्यान दीजिएगा एक मिनट, दो मिनट। ये मतलब है कोई भी वन्य जीव की ट्रैकिंग के लिए किया गया, किसके लिए? ट्रैकिंग के लिए। ट्रैकिंग समझ गए, कैमरे वैमरे लगा दिए जिससे वन्य जीव को नुकसान न हो। तो ये कर तो सब जगह रहे, लेकिन सबसे पहले कहां पर लागू किया है? तो सबसे पहले जवाई बांध में। सबसे पहले कहां पर किए गए हैं? जवाई बांध। अब तुमने ना फॉर एग्जांपल छोटा सा उदाहरण देता हूं, बहुत वही उदाहरण, रणथंभौर अभयारण्य की स्थापना इस समय हुई, उसका क्षेत्र ये है, उसका ये पक्ष, कितना ही करते रहो, कौन पूछता है? अब पढ़े दस दिन वन्य जीव अभयारण्य को, आया कुछ नहीं है। महानुभाव पांच साल से तुम वन्य जीव सारे अभयारण्य का स्थापना समझ गए, अब बोलो आगे क्या समझ में? तो हम क्या कर रहे हैं, उसी ढर्रे पे चल रहे हैं। स्थापना कब हुई, क्षेत्र कितना है, फलाना, कौन पूछता है? आपका थर्ड ग्रेड परीक्षा थी अभी, बोल फॉर एग्जांपल थर्ड ग्रेड की परीक्षा हुई, आपको पता है, अपने सारे वन्य जीव अभयारण्य वगैरह पढ़े पढ़े ना, और नया अभयारण्य कौन सा बना था, टाइगर वाला कौन सा बना था, रामगढ़। कौन सा? रामगढ़। आपने देखा हो तो खाली रामगढ़ को उठा उठा के तीन चार पेपरों में वही वो पूछा, क्योंकि पूछेगा करंट। अब तुम माप रहे थे सारी लंबाई चौड़ाई, तो तभी तो मर गए इसमें पढ़ने वाले ज्यादा। मैं बार बार बोलता हूं क्योंकि तुम तो गहराई में चले गए हर टॉपिक में, कोई टॉपिक को पूछता ही नहीं। ये पेपर का नाम क्या है मेरे को ये बताओ, बताओ। सामान्य धन एवं समसामयिकी। सामान्य धन का मतलब मैं थोड़ा थोड़ा पूछूंगा, सब चीजों का नॉलेज होना चाहिए तेरे को। सामान्य धन और समसामयिकी का मतलब तेरे आसपास पर क्या होनी चाहिए नजर। अब अगला साफ करा भाई विशेष धन तो तू तेरे सब्जेक्ट का कर, जीके का नहीं। अब तुम कर रहे हो विशेष धन जीके का, तो तुमसे संभल तो नहीं रहा तुम्हारा सब्जेक्ट ही। सामान्य धन का मतलब होता है थोड़ा थोड़ा नॉलेज तुम्हें सारी दुनिया का चाहिए, थोड़ा थोड़ा, ये बोल रहा है। लेकिन यहाँ पे क्या टीचरों ने ज्योग्राफी वाला आया तो ज्योग्राफी पूरी उंडेल दी, वर्क करते नहीं। मैं ये नहीं करा, मतलब मेरी बात मेरे को नहीं, पूरे बाजार में चल जाओ आपको वही चीज मिलेगा। और लड़का बताऊं बाद में क्या, और भाई साहब इतना गहराई से पढ़ाया, आनंद आ गया। तो पड़ जाए इस कुएं में, जिंदगी में निकल जाए तो मेरे को कह देना।
आ गया क्या? कल साइंस एंड टेक्नोलॉजी का हमारा क्वेश्चन था, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का आरएस का क्या है टेस्ट था। छोटा सा उदाहरण देता हूं, आरएस का साइंस एंड टेक्नोलॉजी का टेस्ट था, उसमें एक क्वेश्चन मतलब सिलेबस में दे रखा है, ध्यान दीजिएगा। साइंस एंड टेक्नोलॉजी में क्या दे रखा है कि भाई राजस्थान के वन, वन और वन्य जीव, राजस्थान का कृषि और राजस्थान का कौन सा पशुपालन और राजस्थान के स्वास्थ्य, इनके बारे में करंट आपको बताना है, टेक्नोलॉजी समझना। अब ये लोग ना सामंत है और भारत के परिप्रेक्ष्य में स्पेस टेक्नोलॉजी, डिफेंस टेक्नोलॉजी ऐसा दे रखा है। लोगों की आरएस की तैयारी करने वाले उनकी मानसिकता सामान्यतः यही रहती है कि मेरे को कोई एक्सपर्ट पढ़ाएगा वो समझ में आए। मैंने कहा तुम लोग आगे, ये क्वेश्चन मैंने उनमें दिए कि मेरा तुम्हारा एक्सपर्ट कहाँ है इसमें, तुमने तीन साल से तैयारी करी फिर कहाँ गया? तो ये खाली एक्सपर्टों को ढूंढ रहे हैं, ऐसे नहीं ढूंढ रहे क्वेश्चन आता कौन सा ये नहीं, ये सिलेबस वास्ते तो चीजें क्या है, थोड़ी सी प्रॉब्लम है। तो जवाई बांध हो गया, बोलो क्लियर है। अगली देखिए, ई संजीवनी, कौन सा ई संजीवनी का संबंध है, बोलो। अब ये भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी का है और बेसिकली आपका करंट एक, एक पोर्टल का पेपर में क्वेश्चन तुम्हारे पक्का आता है। पोर्टल समझ गए क्या, एक का पक्का आता है, बोलो ये किससे संबंधित पोर्टल है? ओपीडी। आपको पता कोरोना नहीं हुआ था क्या? कोरोना, तो कोरोना की लहर आई थी तब आपका हॉस्पिटलों में जाना तो बंद कर दिया, तो ये संजीवनी पोर्टल शुरू किया गया और उसके माध्यम से घर से ही आप डॉक्टर को दिखा सकते हो। ओपीडी घर से ही दिखा सकते हो। यह हो गया, आ गया। इसको वैसे क्या कहेंगे बोलो? टेलीमेडिसिन। टेलीमेडिसिन समझ गए क्या? Online medicine. जागो ग्राहक जागो, मैं तो दिखता ही हूं, बावड़ा सा हूं नहीं, ध्यान रखना, आपको हर क्षेत्र की बता रहा हूं। टेलीमेडिसिन बोलो, क्लियर है क्या? अगली, अच्छा ऐसा ही हमारा एक और काम हुआ, बोलो। आजकल रोबोट एआई आ रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोट आ रहा है, रोबोट। तो पहली रोबोटिक सर्जरी, रोबोटिक सर्जरी बोलो कहां पर हुई शुरू?
एम्स जोधपुर। देश की पहली रोबोटिक सर्जरी हो गई एम्स जोधपुर। एआई का जमाना, देश की पहली रोबोटिक सर्जरी कहां से शुरू हुई? एम्स से, एम्स जोधपुर से, देश की। आ गया समझ में? और अभी बाद में हमारे राजस्थान के परिप्रेक्ष्य में बोले तो एसएमएस से। भाई वो देश की पहली होगी तो राजस्थान का हॉस्पिटल गए तो वो कौन सा हो गया एसएमएस। रोबोटिक सर्जरी ये सब टेलीमेडिसिन में आता है। और तीसरी, हमारा रोबोट का नाम क्या है? राजस्थान का रोबोट पहला बना था, उसका नाम क्या है? बुधिया। ये अरे जोधपुर तो है, वो एम्स इंडिया का है ना। और ऑल ओवर इंडिया में पहली शुरुआत कहां से होती है? एम्स जोधपुर से। भारत में पहली, भारत में पहली, और राजस्थान में सबसे पहले कौन से हॉस्पिटल में शुरू किया गया? तो ऐसा ऐसा आ गया वो बात है, समझो देश की पहली बोल रहा हूं मैं। हालांकि तू टेंशन मत ले, इतना काय को जोर लगाती हो, पे लैंग्वेज सारी समझ में आती है। आ गया बोलो, क्लियर है? तुम एक तो टेंशन बहुत लेते हो, वहां पर लैंग्वेज पकड़ता है कि वो क्वेश्चन उस टाइप से ही देगा या फिर आपको जयपुर गायब कर देगा, जोधपुर दे देगा। तो ये तो हम टेंशन ले रहे हैं। हो गया बोलो क्लियर? अगला आ गया, आ गया। प्रत्यक्ष लाभ अंतरण, प्रत्यक्ष लाभ अंतरण समझ गए? अब ध्यान दीजिएगा, प्रत्यक्ष लाभ अंतरण डीबीटी, डीबीटी जान गए? आजकल आपका डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जो है आपके खाते में डायरेक्ट आता है, बीच में कोई नहीं है, समझ गए? डायरेक्ट आता है। अब उसके सलाहकार बोर्ड बनाया गया, उसका क्या बनाया गया? सलाहकार, कि भाई वो सही ढंग से, तो उसका अध्यक्ष कौन है? मुख्य सचिव। ये लो। अबे तुम्हारे सिलेबस में मुख्य सचिव है, वो भी पूछ सकता है। ये आ गया। अगला question, Rajiv Gandhi fintech digital संस्थान अभी खुला है, फिनटेक डिजिटल संस्थान, समझ गए? डिजिटल संस्थान, इसको डिजिटल विश्वविद्यालय भी बोल सकते हैं, डिजिटल विश्वविद्यालय। बोलो क्लियर है क्या? और अच्छा, डिजिटल विश्वविद्यालय खोलने वाला राजस्थान कौन सा राज्य है? बोलो। एक तो टंपा मध्य, पहला है केरल और सेकंड राजस्थान। आ गया। ये टंपा वाली बात भी बता रहा हूं, ये आदत में आ जाता है, बस रुक जाओ वहीं पे, जहां पे नहीं आता ना रुको, तो उसमें जो ही रुकता है तो सीखता है।
टप्पा तो लगेगा, चार में से क्वेश्चन क्वेश्चन तो लगेगा ही। आगे क्या बोलो? तो ये पहला कौन सा हो गया? केरल। सेकंड कौन सा हो गया? राजस्थान। तो ये डिजिटल यूनिवर्सिटी हो गई। कौन सी हो गई? डिजिटल। ये कौन से गांव में है? करवाड़। करवाड़ कहां पर है? जोधपुर। अब वो पर्टिकुलर अपन को जोधपुर सबको पता है, लेकिन अगले नाम पूछ लिया करवाड़, ये लो ये है। और अभी डिजिटल वाला आ गया। बोलो क्लियर है क्या? अब इतना तो आपको बता दिया ऊपर ऊपर सारी बात। अब आओ, अब इसमें कौन सा मतलब चार डिपार्टमेंट खोले गए इसमें, कितने? चार। तो चार डिपार्टमेंट खोले गए, तो चारों डिपार्टमेंट ये तो है, ई गलत है इसका। कौन सा? ई। ई भी दे रखा है क्या इसमें? नहीं दिया। हाँ देखो ई, ये गलत है, बता देता हूं। वैसे एफएआई का मतलब है finance artificial intelligence, finance artificial intelligence, यानी एआई को अभी उसमें शामिल नहीं किया गया है। एआई मतलब कोई रोबोटिक वगैरह इसमें अभी नहीं लाया गया है। बाकी क्या होते हैं, फाइनेंस ऑफ मतलब finance of system, information system है, finance of system of accounting है, और फाइनेंस ऑफ टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट है, ऐसे नाम दिए हैं। समझ गए क्या मेरी बात को? तो इसमें एआई नहीं है। ये लो आगे अगला क्वेश्चन है, राजस्थान पेटेंट सूचना केंद्र कहां पर है? पेटेंट समझ गए क्या? पेटेंट स्वत्वाधिकार, स्वत्वाधिकार तो जानते हो, मैंने कोई किताब लिखी, किताब लिखी यानी मैंने ये फॉर्मूला अपनाया, तो मेरा मैंने पेटेंट करा दिया कि इस फॉर्मूले को कोई दूसरा यूज नहीं ले सकता, उसको क्या बोलते हैं? पेटेंट। अरे कहने मतलब मेरी किताब को कोई दूसरा थोड़ा बहुत भी यूज लेगा तो मेरे को पूछ लेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल है, वो उसको छोड़ दो तुम, अपनी जगुका का नाम है, जगुका का नाम हमने पेटेंट करा दिया, अब इस जगुका के नाम को कोई दूसरा अपने नाम, संस्था का नाम नहीं खोल सकता। अगर वो ऐसा करता है तो उसके ऊपर मुकदमा हो जाएगा। बस इतना समझ लो। आगे क्या समझ में? नहीं तो हर कोचिंग हर कोई के नाम से कोचिंग खोल देगा। कोई कंपनी है, गोदरेज है, तो गोदरेज गोदरेज ही रहेगी, वो उसका नाम का पेटेंट है, ट्रेडमार्क है उसका। आगे होगा उसको पेटेंट बोलते हैं, यानी सात पीढ़ी तक उस पर अधिकार किसका रहेगा? उसी का। अगर उसका, अब जैसे हमारी कोई कोचिंग है और कोई करौली में खोलना चाहता तो हमसे अनुमति लेगा और हमारे को चार्ज देगा कि भाई ये मैं खोलना चाहता हूं तो आपको इतना रुपया मैं दे दूंगा, तब तो वो खोल सकता है, नहीं तो नहीं खोल सकता। आ गया होगा ये लो, तो ये पेटेंट केंद्र है जयपुर में। ये, ये टोटल आपके क्वेश्चन टेक्नोलॉजी के। तो देखिएगा अगला, वैश्विक मोबाइल अभी करंट का क्वेश्चन है, वैश्विक मोबाइल, आ, इंटरनेट रफ्तार की नवीनतम रैंकिंग में भारत का कौन सा रैंक है? छप्पनवा, बिल्कुल सही। मतलब ये, मतलब रैंक आती है ना, रैंक में हमारी रफ्तार में कौन सी रैंक है, तो अब देख लो मोबाइल इंटरनेट रफ्तार जो है उसमें छप्पन भी रैंक है, इसलिए अपन को कई बार टिल्ले पर जाकर के मतलब करना पड़ता है या पेड़ पर चढ़ करके एक बार छप्पन भी रैंक रफ्तार में, समझ गए क्या? कई बार तुम्हारा चैनल नहीं छोड़ देता क्या, ओला बुक कराई चैनल छोड़ दिया, अब ओला तो गई कहीं और तुम कहीं, रफ्तार आ गया। कई बार तुम हमारे को और मार देते हो कि साहब वो क्लास ही शुरू नहीं हुई तो हम क्या करें, तो रेट चला गया रफ्तार। बोलो क्लियर है क्या? तो इसमें छप्पन रैंक है। अब आइए नंदी, कौन सा नंदी, नंदी पोर्टल। अब देखिए आपने पशुपालन पढ़ रहे थे, अपन पशुपालन समझ गए क्या? अब ये देखो इंपॉर्टेंट है, ये पशुपालन की टेक नया पोर्टल है ये। अरे पशुपालन के परिप्रेक्ष्य में नया पोर्टल आ गया है, पशुपालन का क्या आ गया नया पोर्टल। अरे अब हमारा टॉपिक क्या चल रहा था, कृषि और पशुपालन, कृषि और तो पशुपालन का नया पोर्टल है। तो देखिए नंदी का अर्थ है new drug and inoculation system, इन्हें पशुपालन और डेयरी विभाग ने क्या किया, शुरू किया है। इस पोर्टल के माध्यम से पशुओं की दवाओं और टीकों का अनुमोदन और अनापत्ति पत्र होगा। और यह पोर्टल केंद्रीय औषधि मानक, मतलब पशुओं के जो दवाई टीका वगैरह लगता है ना, उसका पोर्टल है नंदी। तो उपयुक्त क्या आएगा सभी। आप कम से कम इतना जरूर ध्यान रखना। आइए लो नंदी, तो नंदी का, नंदी पोर्टल का संबंध किससे है? तो पशुपालन, पशुओं का टीकाकरण वगैरह ये सब आ गया। बोलो क्लियर है? ऐसे अब ये ऐसे पकड़ना पड़ता है जैसे हमारा टॉपिक चल रहा है। अब टॉपिक चल रहा है तो हमें पता होना चाहिए अब नया इससे संबंधित क्या आया है, इससे संबंधित क्या आया है। तो क्योंकि वो पूछेगा तो नया पूछ लेता है, तो वो हमारा करा कराया पूरा खत्म हो जाता है, कितने दिन पड़ा हुआ। तभी तो लड़का होता ना कि लास्ट में तुम एक वर्ड बोलते हो, देखो तुम बहुत से लोग बैठे हो और तुम परीक्षा जाते, परीक्षा में जाते समय एक बात बोलते हो, क्या वापस निकलते हो तब क्या बोलते हो? न पढ़ते तो भी वही बात और पढ़े तो भी वही बात, मतलब नॉर्मल ही आया, क्योंकि नॉर्मल तो सबके सही हो गए और बाकी किसी के सही हुए नहीं। तेजाजी, पाबूजी, अलाउद्दीन खिलजी वो तो सब सही हो गए, वो तो मैं ही कह रहा हूं कि सबके सही होंगे क्योंकि वो तो फिक्स एरिया है, ये होता है। बोलो अगला, तो नंदी पोर्टल आ गया। अगला देखिए, अठारह नंबर है कोप 27, इंपॉर्टेंट है ये कोप। कोप समझ गए? कोप ये जलवायु परिवर्तन पर सम्मेलन हुआ है, जलवायु परिवर्तन। और तुम्हारा पर्यावरण वाला टॉपिक है ना, उसका इंपॉर्टेंट है। अब बताओ जलवायु परिवर्तन पर पहले बात सबसे पहले कहां पर हुई बताओ? जलवायु परिवर्तन पर सबसे पहले बात कहां पर हुई? पृथ्वी सम्मेलन। पृथ्वी सम्मेलन हुआ उन्नीस सौ बानवे में। कहां पर हुआ? रियो, रियो डी जेनेरियो। कहां पर? ब्राजील। उसमें जलवायु परिवर्तन पर क्या हुई बात? अरे पृथ्वी सम्मेलन का मतलब है पूरी पृथ्वी की जितनी भी समस्या है ना, उन पर बात करने के लिए कौन सा सम्मेलन बुलाया गया? पृथ्वी। आ गया क्या पृथ्वी सम्मेलन? इस पे बात हुई। इसी में तय हुआ कि एक संस्था बनानी चाहिए जिसका नाम क्या? कोप होगा। कौन सा कोप? कोप का मतलब है कोऑपरेट, कोऑपरेशन ऑफ पार्टीज, जलवायु परिवर्तन पर सहयोग करने वाली पार्टी का समूह। कोप का मतलब क्या हो गया? Cooperation of parties. जानते हो दुनिया बहुत आगे है, एक दिमाग से एक चीज निकाल दीजिए कि तेजाजी, पाबूजी, अलाउद्दीन खिलजी और नदी नालों के अलावा भी दुनिया है। समझ गए क्या? तेजाजी, पाबूजी, क्योंकि 90% लोग जीके जो मानते हैं ना, वो किन को मानते हैं? इसी को। और मेरे को इसका बहुत बड़ा लॉस भी हो रहा है, क्योंकि मैं आते ही स्टूडेंट को ये पढ़ाता हूं तो उसका दिमाग खराब हो जाता है। और तुम कोई सी कोचिंग में चले जाओ, कोई सी मेरी गारंटी है, कोई सी बड़ी से बड़ी, खाली तीन ही क्लास चलेंगी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री और कौन सी वो कौन सी ज्योग्राफी, हिस्ट्री और कौन सी कल्चर, तो उसमें झूम उठता है वो नदी नाले, वो आनंद आता है, क्योंकि उसका थोड़ा बहुत देखा हुआ होता है, थोड़ा बहुत नाचना कूदना होता है तो हो जाता है। आया क्या? और यहां पर उसकी बत्ती गोल हो जाती है। बाद में वो अपने आप को ये और समझता है कि मैं दो साल से तैयारी और कर रहा हूं, तो उसका और दिमाग खराब कि ये क्या पढ़ा रहा है, समझ में नहीं आया, भाग गया। तो थोड़ा समझो कहां पर क्या है। तो ये पर्यावरण का टॉपिक है, सुन लो। जलवायु परिवर्तन पर दुनिया में सबसे पहले बात इसमें बानवे में हुई, रियो सम्मेलन है। कौन सा? रियो। इसमें तय हुआ कि एक संगठन बनना चाहिए, उसका नाम होगा कोप। कोप का मतलब जलवायु परिवर्तन पर लोगों का समूह है, एज ए देशों का समूह है, समझ गए? Cooperation of parties, cooperation of parties, cooperation मतलब सहयोग करने वाली पार्टियों का समूह, समझ गए? अब ये कोप ना कब गठित हुआ? तो 94 में।
कब गठित हुआ? 94। ध्यान से सुनना, प्रत्येक वर्ष होता है। पहला सम्मेलन कोप फर्स्ट, कोप फर्स्ट बोलो कहां पर हुआ? जर्मनी में। अब इसी कड़ी में, फर्स्ट की कड़ी में ये कौन सा है बोलो? कॉप सत्ताईस, कॉप सत्ताईस बोलो, कॉप सत्ताईस कहां पर हुआ? तो बोलो कहां पर? मिस्र में। कहां पर हुआ? मिस्र। तो ये इसका हो गया मिस्र, कॉप सत्ताईस, ये लो मिस्र। अभी 2023 में कहां पर होगा? कॉप अट्ठाईस है वो यूएई, कहां पर होगा? यूएई। तो 2023 में ये कहां पर होगा? यूएई। अब अगला कोप को जानेगा तो पड़ेगा ना कि यहां पे होगा। आ किगाली वो पहले के हो गए, आगे क्या बोलो? किगाली सम्मेलन तो 2016 में हुआ। आगे बोलो ये कोप का हुआ। तो इसमें तय होता है कि हमें जलवायु परिवर्तन को कैसे कंट्रोल करना है। अब सुन लो, पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे रियो डी जेनेरियो ब्राजील, उसमें तय हुआ कि हमें जलवायु परिवर्तन पर काम करना होगा। इसके लिए एक संगठन बनाया जिसका नाम क्या था? कोप। कोप कब गठित हुआ? उन्नीस सौ चौरानवे। और कोप फर्स्ट कहां पर हुआ? जर्मनी। इसके बीच में कई कोप फेमस हुए, वो एक अलग बात है। अब कोप फर्स्ट जर्मनी और कोप सत्ताईस अभी कहां पर हुआ है? मिस्र। और तेईस में अट्ठाईसवां कहां पर होगा? यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। अब वहां पे अभी होगा, तुम्हारी परीक्षा होगी तब उससे पहले हो जाएगा, अक्टूबर में होगा। अब अक्टूबर में होगा तो उसमें क्या-क्या निर्णय लिए जाते हैं वो पढ़ लो, पढ़ लो, क्वेश्चन आ जाता है, ये होता है। आ गया। अगली बात, निम्नलिखित में से किस संस्था ने हाल ही में 2022 इन नाइन चार्ट नाम से रिपोर्ट जारी की है? बोलो। अब सुनना, मेरी बात को थोड़ा सा सुनिएगा। पहले आप आए नाइन चार्ट नाम से उपलब्ध की। पहली बात तो ये बताओ, ये नाइन चार्ट चार्ट रिपोर्ट क्या है? रिपोर्ट क्या है? 2020 के बाद दुनिया में कई परिवर्तन हुए। एक तो गरीबी, कई परिवर्तन हुए, कोरोना आया, एक अभी यूक्रेन और किसका युद्ध हो गया, रूस का। तो दुनिया में कई चेंजेज हुए। उस चेंजेज की वजह से गरीबी की संख्या, गरीबी क्या हुई, बढ़ी। गरीबी के मतलब अलग अलग आयाम बढ़े। भाई गरीबी के अलग अलग क्या हो रहे आयाम। जैसे फॉर एग्जाम्पल है, कई लोग अपन कहते हैं साहब, मैं ये नहीं कह रहा कि मोदी जी सरकार ने बहुत ज्यादा विकास, तो कई कहेंगे बहुत ज्यादा विकास किया किया है, लेकिन मीडियम क्लास देखो, लोअर क्लास के कभी फर्क नहीं होना। उस समय पहले से भी योजना पर निर्भर था, आज भी योजना पर निर्भर।
अरे लोअर क्लास कौन सा योजना का फायदा उठाता था पहले भी, आज भी, और उच्च क्लास ऊपर ऊपर जा रहा है उसको कोई मतलब नहीं है, बीच में मरता कौन है? मीडियम क्लास। तो मीडियम क्लास 2014 के बाद साफ हो चुका है, वो न योजना का फायदा उठा सकता और न ऊपर जा सकता, क्योंकि महँगाई का लेवल तो क्या हुआ, बढ़ा। अब फॉर एग्जांपल एक छोटा सा उदाहरण दूँ, साढ़े चार सौ का सिलेंडर था वो आपका ग्यारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ का आ गया। एक छोटा सा उदाहरण है, साढ़े चार सौ का सिलेंडर कितना हो गया, साढ़े ग्यारह सौ। तो एक ही चीज पे आपके पांच सौ छह सौ रुपए बढ़ गए। अब आप अपने पिताजी को पूछो कि 2014 से आपकी इनकम कितनी बढ़ी, तो इनकम तो वो की वो रही है, और उसके दौरान कोरोना में कई का काम छूट गया, नोटबंदी में कई का काम छूट गया, तो बेरोजगार और हो गए, बेरोजगार हो गए, इनकम कम हो गई, ऊपर से महँगाई क्या होगी, बढ़ गई, बढ़ गई तो मीडियम क्लास गरीब हो गया। ये, ये। अब कही है ना, गीत गाते हैं, कई बोलते हैं ना, तो उनको अपने पिताजी को पूछे तो क्या, वो एक अलग आपके दिमाग में फितूर अलग चीज होती है, लेकिन वास्तव में पढ़े तो पता चले। आगे क्या समझ में तो होता है, एक चीज बताई मैंने, खाली एक चीज, कौन सी? खाली सिलेंडर। आप सब चीजों को छोड़ोगे छेड़ोगे तो महँगाई का स्तर हर क्षेत्र में क्या हुआ है, बढ़ा है। अब महँगाई बढ़ेगी और इनकम का कहां पर पड़ी है, वहीं की वहीं। बोलो क्लियर है क्या? या तो वहीं की वहीं पड़ी है या काम छूटा है। किससे? नोटबंदी से, किससे? जीएसटी से, किससे? आपका कोरोना से। इनसे काम छूट गया तो छूट गया तो बेरोजगारी क्या होगी, बढ़ गई। अब सुनो, उसी का परिणाम है कि अपराध बढ़ रहे हैं, क्योंकि गरीबी अपराध की क्या है, जननी। तो हर जगह गांव-गांव में चोरी होने लग गई, डकैती होने लग गई, ये होने लग गया, ये क्या क्या हो रहा है, तो ये तो बढ़ेगा ही। तुम पुलिस को चप्पे चप्पे पे खड़ा कर दो तो भी बढ़ेगा ये तो, क्योंकि गरीबी अपराध की क्या है, जननी। भूखे भजन न होत गोपाला। आ रहा है क्या? इसके आयाम को प्रस्तुत किया है। भाई साहब, मैं कोई, कोई का विरोधी नहीं हूं, लेकिन देश में कोई चीज है, बौद्धिक वर्ग, एक कौटिल्य एक वर्ड वो और भी बोलता है, कौटिल्य क्या बात बोलता है वो सुनिएगा, कि जिस देश का बौद्धिक वर्ग खत्म हो गया ना, उसका भी पतन सुनिश्चित है। बौद्धिक वर्ग का मतलब जो जानता ही नहीं चीजों को, तो उसका भी पतन क्या है, सुनिश्चित। क्योंकि वो, वो हिटलर क्या बोला था, हिटलर ने बोला इनको इस टाइप का माइंड बना दो इनका कि ये रोटी खाने को भी विकास समझे, कि रोटी मिल रही है ना तो भी ये, ये मानने कि विकास हो रहा है, माइंड वॉश कर दो इनका। तब उसने जर्मनी का युद्ध करवा दिया और जर्मनी को तुड़वा दिया।
बात समझे, मैं कोई वो नहीं कर रहा, लेकिन चीजें समझो। तो ये नए प्रकार की गरीबी आई है, इसमें वो गरीब नहीं थे जो पहले से अपने जैसे रिपोर्ट आ रही है ना, भारत में गरीबी का स्तर, वो खाने वाली गरीबी है ना, वो क्या हुई है, कम हुई है, नो डाउट भाई। वो तो आपका क्या आजकल फूड पैकेट, फलाना पैकेट, ये आपका सारी चीज बढ़ रही है, तो वो तो गरीबी कम हुई है। लेकिन गरीबी वही थोड़ी है, गरीबी में अन्य खर्चे भी होते हैं, तो वो खर्चों उस हिसाब से नई प्रकार की गरीबी क्या हुई है पैदा। ये रिपोर्ट दी है। बोलो क्लियर है, समझ में आ गई? ये रिपोर्ट के बाद आगे वाला बढ़ता है, तो ये रिपोर्ट विश्व बैंक ने जारी की। अगला है फीफा वर्ल्ड कप। कौन सा फीफा? फीफा वर्ल्ड कप 2022 में हुआ, अभी हुआ। अच्छा बोलिए, फीफा वर्ल्ड 2022 में हुआ, 2022 में फाइनल मैच निम्न में से किस मैदान पे हुआ? अच्छा फाइनल मैच पहली बात तो जीता किसने फीफा वर्ल्ड कप? बोलो। अर्जेंटीना ने। किसको हराकर? बिल्कुल सही, तो अर्जेंटीना तो है विजेता, ये भी कर लो, और फ्रांस है उपविजेता। ये लो, ये लुसेल स्टेडियम। अब सुनना, ये क्वेश्चन तुम्हें बता देता हूं कि मैंने कहां से लिए, जिसे तुम्हारे को ये वो पंद्रह दस क्वेश्चन पहले थे, पहले पहले दस क्वेश्चन थे, वो दस क्वेश्चन तो मैंने सात दिन के अखबार से लिए, समझ गए होंगे। और अगले पांच क्वेश्चन लिए मैंने आर्थिक समीक्षा में से, कहां पर है आर्थिक समीक्षा राजस्थान, समझ गए। और अगले बाद में अगले क्वेश्चन दे रहा हूं, एक महिला, महिला अधिकारी है ना, आरपीएससी ने कोई परीक्षा ली, महिला, महिला संरक्षक की कोई परीक्षा ली है उसमें से, और एक अभी मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग में भी कुछ क्वेश्चन करंट के आए हैं, वो भी आपके मैंने लिए। अब इसका मतलब मैं क्यों ले रहा हूं ये कि इस टाइप के क्वेश्चन पूछता है। अब अगला आपको फीफा वर्ल्ड कप पूछा तो अगला देखो, ये सोच बढ़ानी चाहिए कि यहाँ पे, अ, कम, अ, किसका नाम नहीं पूछा, उसका नाम नहीं पूछा, कौन सा अपन जो मोटे मोटे रूप में करते हैं भाई कौन जीता, आपने सभी ने अभी अभी बताया कि कौन जीता, अर्जेंटीना, और हारा कौन, फ्रांस, सबको पता है। अब वो न पूछ करके उसने मैदान पूछ लिया कि परीक्षा में आया, तो उसकी सोच को थोड़ा समझो। आ गया क्या? अब अपने को तुम लोगों ने फटाफट बता दिया कि कहां पर हुआ, अर्जेंटीना ने जीता और किसने हारा, फ्रांस ने हारा, सबको पता था। अगले ने वो न पूछ करके दूसरे पंक्ति का पूछ लिया कहां पर हुआ। आ रहा है क्या क्वेश्चन की डिजाइन समझ रहे हो? ये टोटल आप।